नमस्कार दर्शकों, आपने देखना चालू कर दिया the news fifteen और मैं हूं आपके साथ सक्षम तिवारी। आइए रुक करते हैं आज की पंद्रह बड़ी खबरों पर। पहले चरण में मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर में चुनाव होंगे। पहले चरण में इक्कीस राज्यों में चुनाव होंगे। दूसरे चरण में तीस राज्यों में चुनाव होंगे। छब्बीस अप्रैल को दूसरे चरण का चुनाव होगा। मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने इलेक्शन की डेट्स की घोषणा कर दी है। इसके साथ ही पूरे देश में आचार संहिता लागू कर दी गई है। प्रदेश में आदर्श आचार संहिता लागू होने से अब सरकारी कार्यक्रमों समेत अन्य कार्य नहीं हो सकेंगे। बिहार में मंत्रालय का बंटवारा हो गया है। सुनील कुमार को शिक्षा मंत्रालय, वहीं अशोक चौधरी को ग्रामीण कार्य दिया गया है। इसके अलावा तीस मंत्रियों के बीच विभागों का बंटवारा किया गया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपने पास गृह, सामान्य प्रशासन के साथ ही मंत्रिमंडल सचिवालय, निर्वाचन और निगरानी विभाग के साथ वैसे अन्य विभाग भी रखे हैं जो किसी दूसरे को आवंटित नहीं किए गए हैं। हैदराबाद से सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने CAA पर रोक लगाने को लेकर supremecourt में दरवाजा खटखटाया है। ओवैसी ने एन आर सी का मुद्दा भी उठाया है। उन्होंने कोर्ट में याचिका दाखिल करके मांग की है कि CAA को लागू करने पर तत्काल रोक लगाई जाए। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने रेहड़ी पटरी वालों के लिए बड़ा ऐलान किया है। केजरीवाल ने कहा कि एक सर्वे कराया जाएगा, जिसके बाद रेहड़ी पटरी वालों को दुकान लगाने के लिए स्थायी जगह दी जाएगी। एक सिस्टम बनाया जाएगा जिसके तहत जहां भी रेहड़ी पटरी की दुकान लगेगी वहां पर ट्रैफिक की समस्या न आए। आगामी लोकसभा चुनाव से पहले भारत राष्ट्र समिति brs को तगड़ा झटका लगा है। दिल्ली में कथित शराब घोटाला मामले में मनी लॉन्ड्रिंग मामलों की जांच कर रही ई डी ने brs की एम एल सी के कविता को हैदराबाद से गिरफ्तार कर लिया है, जिसके बाद ई डी उन्हें दिल्ली लेकर आई, जहां उन्हें राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया, जहां स्पेशल जज एम के नागपाल की कोर्ट में कविता की पेशी हुई। राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा शनिवार को अपने अंतिम पड़ाव मुंबई पहुंची, जहां राहुल गांधी ने केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला। राहुल गांधी ने कोविड से लेकर राम मंदिर तक पर निशाना साधा। बता दें कि सत्रह मार्च को मुंबई में indiagathbandhan की रैली होने वाली है, जिसमें कई दिग्गज बड़े नेता शामिल होंगे। बिहार में बीजेपी के एनडीए गठबंधन को बड़ी जीत मिलती नजर आ रही है। ओपिनियन पोल के अनुसार यहां एनडीए को चालीस में अड़तीस सीटें मिलने की संभावना है। वहीं congress के अगुवाई वाले indiagathbandhan के महज दो सीटों पर ही सिमट जाने की संभावना है। बिहार में राजद प्रमुख लालू यादव की लाख सक्रियता के बावजूद इस ओपिनियन पोल में indiagathbandhan का कोई असर दिखता नजर नहीं आ रहा है। वाराणसी में रेलवे स्टेशन पर ट्रेन की बोगी में गर्भवती किशोरी का शव मिला था। पुलिस की जांच में पता चला कि उसकी हत्या कोचिंग संचालक ने की थी। उस किशोरी को नींद की दवा खिलाकर मुंह में पॉलीथीन भरकर मौत के घाट उतारा था। इसके बाद दुपट्टे से हाथ पैर बांधकर शव को बोरी में भरकर ट्रेन की बोगी में रख दिया था। अजीत पवार गुट पर भड़का supremecourt. saradpawar का नाम और फोटो इस्तेमाल करने के ऊपर saradpawar गुट ने कोर्ट में शिकायत की थी, जिसके बाद कोर्ट ने अजीत पवार गुट पर कड़ी फटकार लगाई है।
साल दो हज़ार चौबीस में होने वाले लोकसभा चुनाव की तारीख की घोषणा के लिए चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने दोनों चुनाव आयुक्तों ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस दौरान उन्होंने चुनाव में होने वाली सभी सुरक्षा के इंतजामों से लोगों को अवगत कराते हुए हिंसा को रोकने की बात कही है। उन्होंने कहा कि चुनाव में खून खराबे और हिंसा के लिए कोई जगह नहीं है। उत्तर प्रदेश के जालौन जिले से एक महिला सिपाही के साथ रेप की बड़ी वारदात सामने आई है। रेप की वारदात को अंजाम देने का आरोप महिला सिपाही के साथ तैनात कांस्टेबल पर लगा है, जिसकी सूचना महिला सिपाही ने अधिकारियों को दी। इस खबर के सामने आने के बाद पूरे पुलिस महकमे में हड़कंप मचा हुआ है। महिला सिपाही की शिकायत पर आरोपी के खिलाफ केस दर्ज कर जांच शुरू की गई है। lic के नए प्लान का नाम L I C index plus है। ये प्लान इंडिविजुअल के लिए जिसमें ये प्लान इंडिविजुअल के लिए है जिसमें निवेशकों को रेगुलर बेसिस पर प्रीमियम का पेमेंट करना होगा। lic की इस प्लान की खासियत ये है कि पूरी पॉलिसी टेन्योर के लिए लाइफ इंश्योरेंस कवरेज के साथ सेविंग भी कराती है। केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप में केंद्र सरकार ने एक बार में ही पेट्रोल डीजल की कीमतों में बड़ी कटौती की है। सरकार ने लक्षद्वीप में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में पंद्रह रुपये की कमी की है। लक्षद्वीप के एंडॉट और कालपेनी द्वीप में पंद्रह दशमलव तीन रुपये की कवरत्ती और मिनी कॉय पाँच दशमलव दो रुपये प्रति लीटर दर की कीमतें कम की गई हैं। केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री हर्षदीप सिंह पुरी ने इसकी जानकारी दी है। बॉलीवुड के most popular couple Kriti Kharbanda और पुलकित सम्राट शादी के बंधन में बंध गए हैं। इस कपल ने दिल्ली से सटे हरियाणा के मानसरोवर में I T grand Bharat palace में परिवार और क्लोज फ्रेंड के मौजूदगी में शादी के साथ फेरे लिए। फिलहाल न्यूली वेडेड कपल अपनी इंस्टा पर अपनी ड्रीमी वेडिंग का पहला तस्वीर शेयर कर चुका है। गुजरात टाइटंस के खिलाड़ियों ने I P L दो हज़ार चौबीस की तैयारी शुरू कर दी है। इस सीजन में टीम की जिम्मेदारी subhmangill पर होगी। हार्दिक पांड्या ने साथ छोड़ दिया है, वे मुंबई इंडियंस में शामिल हो गए हैं। पांड्या की कप्तानी में टीम चैंपियन बन चुकी है, लेकिन अब टीम में काफ़ी बदलाव आ गया है। गुजरात की प्लेइंग इलेवन में भी काफ़ी बदलाव आया है। टीम के बेहतरीन गेंदबाज मोहम्मद शमी चोटिल हैं, वे नहीं खेल पाएंगे। ऐसी तमाम और अन्य बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए the news fifteen. Channel को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। धन्यवाद।